नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा, इस विडियो में हम डिस्कस करेंगे कि कॉंटिफलो डी कैपसूल का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है, ContiFlow D Capsule को कैसे लेना चाहिए और ContiFlow D Capsule की वज़र से क्या side effects हो सकते हैं और यहां भी discuss करेंगे कि ContiFlow D Capsule को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए ContiFlow D Capsule के अंदर दो दवाओं का combination होता है ContiFlow D Capsule के अंदर salt composition Tamslosen 0.4 mg और dutasteride 0.5 mg होता है ContiFlow D Capsule का उप्योग पुरुशों में prostate का size ज्यादा होने पर किया जाता है पुरुशों में prostate का size ज्यादा होने को medical भाशा में benign prostatic hyperplasia या BPH भी कहते हैं पुरुशों में prostate का size ज्यादा होने की वज़ह से बार-बार पेशाप के लिए जाना पेशाप को थोड़ी देर भी न रोप पाना रात को बार-बार पेशाप करने के लिए उठना पेशाप की थैली को पूरी तरह से ठाली न कर पाना पेशाप की धार का कम होना पेशाप करने में परेशानी या दर्द होना पेशाप में खून आना रुक रुक कर पेशाब आना और पेशाब करने के बाद भी बून्द बून्द पेशाब तपकना आदी लक्षन पुरुषों में प्रोस्टेट का साइज ज्यादा होने की वज़़ से हो सकते हैं। प्रोस्टेट के साइज को कम करता है और प्रोस्टेट और यूरिन ब्लैडर की मास पेशियों को रिलाक्स करता है जिसकी वज़़ से पुरुषों को पेशाब करने में आसानी हो जाती है। व्यक्तियों को डॉक्तर कॉंटिफ्लोडी कैपसूल को दिन में केवल एक ही बार लेने की सलाह देते हैं। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वर चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। साइड इफेक्स की बात करे तो वैसे तो ज्यादा तर व्यक्तियों में कॉंटिफ्लोडी कैपसूल की वज़े से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं। लेकिन कुछ पसंद व्यक्तियों में कॉंटिफ्लोडी कैपसूल की वज़े से कुछ साइड इफेक्स हो सकते हैं। में breast enlargement हो सकती है अगर किसी व्यक्ति को quantiflo d capsule को लेते समय breast में suzer, दर्द या निपल से discharge होता है तो ऐसे व्यक्तियों को doctor से सला लेकर quantiflo d capsule को तुरंत ही बंद कर देना चाहिए quantiflo d capsule की वज़र से ये side effects ज्यादा तर व्यक्तियों में temporary होते हैं और quantiflo d capsule को लेना बंद करने के बाद ये side effects अपने आप धीरे धीरे चले जाते हैं लेकिन कुछ व्यक्तियों में ये side effects quantiflo d capsule के बंद होने के बाद भी रह सकते हैं अब हम discuss करेंगे कि quantiflo d capsule को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए महिलाओं के लिए quantiflo d capsule का सेवन करना सुरक्षितवर recommended नहीं है इसलिए महिलाओं को quantiflo d capsule का सेवन नहीं करना चाहिए जो व्यक्ति quantiflo d capsule को ले रहे हैं ऐसे व्यक्तियों को quantiflo d capsule को बंद करने के बाद 6 महिने तक blood donate नहीं करना चाहिए वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका कॉंटी फ्लो डी कैपसूल से संबंधित कोई प्रश्ण है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं कर सकते हैं